एवरीवन, आज हम कबीर की साखियाँ इस पाठ के kathin shabdarth करेंगे, क्योंकि जब तक आपको कठिन शब्दों के अर्थ पता नहीं होंगे तो आपको साखियाँ समझ में नहीं आएंगे। इसलिए हम देख रहे हैं कि सुभर का यहाँ पर मीनिंग क्या है। सुभर होता है अच्छी तरह से भरा हुआ। केल यानी क्रीड़ा, मुक्ता फल यानी मोती। केली होता है खेल, जिससे शब्द बना है, यानी क्रीड़ा खेल को हम कहते हैं। मुक्ता फल मोती को कहा जाता है। दुलीचा होता है छोटा सा कालीन होता है बैठने के लिए, आसन जो होता है, हम घरों में आसन का प्रयोग करते हैं, उसे कहा जाता है। स्वान या सवान जो होता है वो है कुत्ता। झक मारना, मजबूर होना या वक्त बर्बाद करना। पखा पखी, पखा पखी है पक्ष और विपक्ष। कारण कारण, सुजान चतुर, निकटी निकट यानी पास। काबा मुसलमानों का पवित्र तीर्थ स्थल होता है जहाँ पर वह नमाज अदा करते हैं। मोट चून यानी मोटा आटा। जन्मिया जन्म से लेकर के। सुरा यानी शराब। उसके बाद हमारे शब्द आते हैं टाटी यानी टट्टी, पर्दे की लगाई बांस आदि की फट्टियों का पल्ला इसे कहते हैं। थूनी यानी स्तंभ, पुराने ज़माने की भाषा है तो इस तरह से बांस की जो छोटे छोटे टुकड़े करके पर्दे बनाए जाते थे, कर्टेन्स बनाए जाते थे, उसे टाटी कहा जाता था। बलिंडा यह छप्पर की मजबूत मोटी लकड़ी होती है। छानी यानी छप्पर। भांडा फूटा यानी भेद खुलना। निरचु यानी थोड़ा सा भी। चोवा यानी चूता है, रिश्ता है। बूठा यानी बरसा। खीना यानी क्षण हुआ। आज इतने ही शब्दों के अर्थ करेंगे, देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको इस पाठ की एक्सप्लेनेशन देखती है, देखनी है तो आप चैनल पर जा कर के देख सकते हो। Thank you for watching.